मैं आप सभी बच्चों के लिए one shot में पूरा theory of capital structure revise कर लेंगे और सिर्फ revise नहीं होगा हमें आप ही जाएगा basic basic चीजों को समझ के चाहे आपका mm अप्रोच हो चाहे कौन सा हो तो पहले मैं बता दूँ इसके अंदर क्या है एक है हमारा net income अप्रोच एक हमारा net operating इनकम अप्रोच जिसमें बच्चों को डाउट रहा था और एक है mm अप्रोच इसके अलाबा भी एक ट्रेडिशनल का कोई question नहीं बनता और नहीं पेपर में पूछा जाता है तो फिलहाल आपके पेपर में आएगा या तो net income अप्रोच का या net operating या mm इसमें भी आपको देखो strategy पता होना चाहिए तर इन दोनों में से किसी भी अप्रोच का questions अगर आ जाता है एक्जाम में फरक नहीं पड़ता सर आप कर लोगे जब इसके अंदर से ये वाला आ जाता है ने लीवर्ड और अनलीवर्ड वाला तो फरक पड़ जाता है मैं एक एक करके थोड़ा से पहले formula और abbreviation यूज करा है जो उसको समझा देते हैं एक बार सर क्या क्या है देखो सबसे पहले हाला कि इस chapter का एक नाम मैं बार बार लिख देता हूं लेकिन बच्चे पूछ पूछ के इसको value of firm के नाम से भी जाना जाता है लेकिन बच्चे समझना ही नहीं चाहते फिर वो अपना study material उठा लेते हैं डियू की और उसमें से compare करते हैं बोलते हैं यह तो हमारे में chapter है ही नहीं तो मैं बड़ी सीधी सी बात कहना चाहूंगा सर यह chapter आपके slaves का पार्ट भी है और वही है जो कि आपने देखा हुआ है slaves में तो थोड़ा सा उपर ले जाते हैं सबसे पहले value of firm में आपको value पता होना चीए तो सर value क्या होता है debenture प्लस में equity यानि debenture का जो भी value है प्लस equity सर equity कौन सा market value of equity equity कौन सा market value सर अब आपको debenture निकालने का तरीका पता होना चाहिए और equity निकालने का पता होना चाहिए सर equity कैसे निकालेंगे हम या तो total market value ले लो अगर market value नहीं दे रखा तो earning for equity divided by के दूसरे शब्द में मैं यहां बोल सकता हूँ EBIT EBIT minus interest और या यह confusion ना हो जाए मैं practical में लेकर चलूँँँगा चलूँए सर earning for equity earning for equity आप सभी को पता है क्या होता है मुझे roughly लिख रहा हूँ मैं सबसे पहले सर sales होता है minus VC करते हैं आता contribution है FC minus करते हैं क्या जाता है FC के बाद सर EBIT minus क्या कर देते हैं इंट्रस क्या जाता है EBIT जब EBIT आ जाता है तो फिर क्या माइनस कर देते हैं सर EBIT आने के बाद टेक्स माइनस कर देते हैं फिर आ जाता है earning for equity तो मैं इसकी बात कर रहा हूं और यह चर्चाना मैंने धेरो साले बहुत सारे सवालों में किया हुआ है आप उसको जान सकते हैं तो मैं उसमें आपका वक्त नहीं खराब करूँआ यह रिवीजन वीडियो सभी के लिए के फाइदे मंद है वैसे तो लेकिन इस्पेशली उन बच्चों के लिए एक तरीके से बहुत फाइदा मिलेगा जिन्होंने थोड़ा-बहुत पहले पढ़ा हुआ है थोड़ा बहुत यानि सर आपको पहले डिवेंचर पता करना हो तो वेल्यों डेट तो पता होता है लेक केई से दूसरा फॉर्मूला केई निकालने का ही है अर्निंग फॉर इक्विटी डिवाइड़ बाए केई कर देंगे तो यह आ जाएगा सर इसका डी बता दो डी ऑल्वेस गीवन होगा डेट का वेल्यू इनकेस डी नहीं गीवन तो एक यह भी इस तरीके से भी डी निकाल कुछ होगा और वह भी पता कि इसमें लीवड में यानि सर यहां जगेह छोडा हुआ अगर लीवड हुआ तो सर लीवड के केस में आपका अगर लीवड हुआ तो लीवड के केस में अभी से डाउट आने लग गया समझ भी नहीं आ रहा है अभी चैप्टर स्टार्ट के बाद सभी का हेंड्रेज या डाउट वर कुछ भी लेंगे उससे पहले कुछ भी लेंगे मैं यहां करा रहा हूँ क्या पूछने टाइम वेल्य ओफ मनी का डाउट सर लीवर्ड में लीवर्ड का मतलब और अनलीवर्ड का मतलब ये भी समझ लेजिए लीवर्ड का मतलब होता है अनलीवर्ड का मतलब होता है सिर्फ एक्विटी जहां फर्म में स्ट्रेक्चर सिर्फ एक्विटी का होगा और लीवर्ड का मतलब यहां पर में equity भी होगा और plus debt भी होगा ऐसे situation में आपको V पूछा जाए या आपसे KO पूछा जाए तो KO का formula देखिए क्या होता है KO का मतलब पता है क्या सर इसे WACC ही वोलो KO मतलब WACC तो इसका formula आता है EBIT upon me V EBIT upon me V अगर आपको EBIT भी नहीं पता V भी नहीं पता तो यहां में निकालने का एक तरीका है कि जो यह answer आया है V का इसका V यारी आपका अगर unlimited है तो unlimited में तो सिर्फ equity होगा और equity में V जो होगा वो सिर्फ किसकी value को बताएगा बताओ अगर मैं बोलू firm में सिर्फ equity और वहाँ पे value of firm क्या होगा जिस firm में equity होता है वहाँ पे V is equal to E हो जाता है यही होगा न मेरा एक organization है सिर्फ equity है debt रखा ही नहीं और पांच करोड रुपे का equity है तो मेरे firm का value क्या होगा पांच करोड यानि क्या होता है V is equal to E यानि सर यहाँ पे आपको लीवर्ड वाले के लिए debt दे देगा और equity देगा ही नहीं तो equity कौन से वाला इस्तमाल कर लोगे आप सर यह वाला अभी सवाल भी करेंगे हो गया debt के लिए अब यहाँ पे formula आप लगाओगे D और T का तो इस situation में लगेगा NOI में अभी कर लेंगे वी होता है value of firm और यह सारा formula हमें यूज करना है last है MM approach, sir MM approach के कुछ अपने assumption है जो मैंने classes पहले ली हुई है उसके अंदर भी बताया है कि MM में मोदी मिलर गिलानी क्या मानते थे theory आएगा इसमें से basically arbitrage process है यहाँ पे उन्होंने कहा था कि जितने भी investor है वो personalized है मतलब सभी को पूरे अच्छे तरीके से knowledge है corporate tax होगा नहीं जितना आप उसके अंदर saving कर रहे है उतना कहीं मान के चलो आप बहार से भी जा उठाओगे यह सारे कुछ हजम्शन थे जो इन्होंने लिए थे पांचे उसके according रहेगा हम practical की बात करते तो बहुत simple सी बात है आपको हर किस question में V निकालने को बोला जा सकता है या E निकालने को बोला जा सकता है या आपको KO निकालने को बोला जा सकता है और rather than आपको KE निकालने को भी बोला जा सकता है तो सर KE कैसे निकालने के लिए formula क्या बन सकता है क्या सर KE is equal to earning for equity आपका क्या है यह is equal to E है na earning for equity तो आपका टोटल वेल्यी और मार्केट तो कैसे निकालेंगे कई के निकालेंगे सार् एर्निंग फॉर इक्विटी डिवाइड़द भाइग इसको सॉल्व करिया तुस्तरी सेट इसको मल्टिप्लाइए करदेंगे या इसको यहाँ लिये तो इसको क्या करेंगे धिवाइड कर्ले होता है D1 divided by P0 plus में G यह भी तो होता है ना यह किसमें cost of capital में लगता है तो चलिए सवाल करेंगे तो हमें clear हो जाएगा पहला मैं first वाला करता हूँ नेट इंकम अप्रोच ने इंकंप अप्रोच ए को ु instr कहता है S Limited and T Limited are a same risk class are identical in all respect except the company S use debt while T do not use debt यानि सर यहाँ पर दो company है same risk class का मतलब भया यह दोनों risk की same है एक company का नाम S Limited एक company का नाम T Limited कहता है कि जो S company है use debt कहता है all respect S के पास दोनों चीज़े है debt भी plus equity पर और while T के पास debt हाई नहीं तो T के पास क्या होगा सरिफ equity कहता है दा Levered month यानि सर Levered。」 कौन सा होगा हमेसा याद रखना Levered month कौन सा होगा सर जहां पर हो debt plus equity Unlewolhouse कौन सा होगा जहां पर हो सिर्फ equity तो कहता है दा Levered month तो बताईए मेरे दोनों में से Levered month कौन सा है S Limited है या T Limited है कि यह हमारा जहां पर दोनों चीज हैं तो अस लिदीवां है काता है लीवर्ड फॉर्म हैस नाइन लेक लैक रूपीस डीवेंचर कैई 10 परसंट रेट इंटरस्ट कहता है कि डेंचर हैं यहांपर कितने देंचर और कितने रुपए का कि नौला क अग соглас केता है बोथ अफ़ फ़र्म एंट 20 परसेंट ओपरेटिंग प्रॉफिट ऑन देयर टॉटल एसेट्स दोनों फ़र्म हमारा अर्निंग करता है यानि इवी आई टी सब 20 परसेंट एसेट्स की वेल्यू कितनी है पंदर लाग इसका 20 परसेंट मतलब सर तीन लाग और तीन लाग बोथ फ़र्म एंट 20 परसेंट प्रॉफिट एसेट्स के उपर और दा कंपनी इस टेक्स ब्रेकेट 35 परसेंट और कैपिटलाइजेशन रेट 15 परसेंट ऑन ओल एक्विटी शेयर केई दे दिया इसने केई कितना दे दिया हमें पंदरा परसेंट टेक्स रेट दे रखा है 35 परसेंट कैपिललाइजेशन रेट दे दिया यू और ती लिमिटेट का वेल्यू तो सर वेल्यू क्या होता है दी प्लस में इस वाली कंपनी में तो दी प्लस में इस वाली कंपनी में क्या होगा सिर्फ E होगा क्योंकि यहाँ पे तो सिर्फ इक्विटी है तो फटा-फट से हम EBIT में से हम सबसे पहले minus कर लेते हैं क्या Sir Interest Sir Interest कितना होगा इस वाले पे तो है तो 15 कितने होंगे 1,35,000 यहाँ होगा नि अब यह आ गया earning before minus करेंगे 3,35,000 कितने बचेंगे 1,65,000 और यहाँ पे सारा बच जाएगा 3,00,000 अब Sir इसमें से minus कर दीजिए क्या टेक्स टेक्स 35% है तो Sir 35% टेक्स अगर हम निकाल लें तो 1,65,000 का 35% तो यह आ जाएगा हमारा 57,750 3,00,000 का 35% तो 1,00,000 चलिए Sir माइनस कर देंगे क्या जाएगा प्रॉफिट आफ्टर टेक्स प्रॉफिट आफ्टर टेक्स क्या होगा हमारा अगर माइनस कर देंगे तो 195 और यहाँ पे 165 और माइनस 107,250 अब हमें V निकालना है V के लिए D पता है हमें Sir 9,00,000 नहीं पता E पता है क्या सर नहीं पता क्या E निकाला जा सकता है बिल्कुल निकाला जा सकता है Sir कौन सा फॉर्मूला अप्लाई करके E निकालेंगे E का formula क्या कहता है सर अगर आपको total liquidity दे रखा तो ठीक नहीं तो earning divided by क्या कर देंगे क्या हमारे सवाल में earning पता है सर बिल्कुल पता है हमें earning क्या लेना है PAT वाला तो earning कितनी है PAT की इस वाले case में देखा जाए तो मैं यहीं पे निकाल देता हूँ E क्या होगा हमारा PAT divided by K E है ना इस वाले case में क्या होगा सर इस वाले case में PAT है हमारा 107250 divided by K E क्या है 0.15 यह आगे 7,15,000 सर इस वाले सवाल में क्या होगा 195 divided by 0.15 यह आगे सर 13,00,000 यह कितने आगे तो सर V निकाला जा सकता है V क्या होगा इन दोनों का टोटल इन दोनों का टोटल क्या होगा 9 और साथ 16,00,000 और इसका 33,00 अगर मैं सवाल में K O E भी पूछलू तो K O क्या होता है हमारा V divided by EBIT divided by V K O का formula क्या बताया था देखिए K O का formula देखिए EBIT upon में तो क्या यहाँ पे K O निकाला जा सकता है पूछ ले तो K O निकाला जा सकता है जबकि इस वाले सवाल में ज़्यादा V पूछा जाएगा यानि इस वाले approaches में V पूछा जाता है इस वाले approaches में ज़्यादा-ज़्यादा K O पूछ लिया जाता है यहाँ पे K E constant रहता है यहाँ पे K E fluctuate हो जाता है यह थोड़े बहुत differences है पहले आप पहले सवाल को देख लिजिए किसी को कोई दिक्कत है तो पूछ सकते है Sir 9,000,000 होगा न Interest 90,000 होगा Interest गलत ले लिया क्या मैंने अरे हाँ गलत हो गया पहले आपको concept समझ में आया क्योंकि 10% था मैंने 15% K E का निखाल लिया Interest क्या होगा Sir Interest होगा 90,000 आप लोग ध्यान भी नहीं दे रहे यह आएगा 2,10 11,500 136,500 136,25 9,10,000 18,00,10,000 देखिए कोई डाउट Sir 10 year में फॉर्मूला डिफरेंट है क्या डिफरेंट है बताईए अब पतानी 10 year में तो सेमी फॉर्मूला है आप एक बार ठीक से देखिए अप्रोच कौन सा लगा रहे है फिर पता चलेगा आपको 10 year में भी ये कुश्चन है उसका अंसर यही है के ओ एक बच्चा बोल रहे है कि सर के ओ क्या दे रखा है इस इकल टू ए डिवाइड़ बाई वी इंटू के वी इंटू के कि ये वो दे रखा है तो मैं उन सभी बच्चों से यही बोलूँगा भाई आपने जिस बच्चों को लगता है फॉर्मूला गलत है फॉर्मूला गलत नहीं है गलत आप कहां पर यूज़ कर रहे हैं वो लगेगा होगा 2012 में आया हुआ है देख लोगा कर आया हुआ है काफी कुश्चन कर आये हैं स्ट्राइप के पर ले बच्चे कह रहे हैं सर नेट ये तो नेट ओपरेटिंग इंकम का है तो सवाल में जब पूछा है मैंने क्या कहा आपको स्टार्टिंग में आप समझे नहीं बात को मैंने कहा कि फरक नहीं पड़ता आपको जैसे मर्जी मेथड बोल दे या बोल दे आपको नेट इंकम अप्रोच या नेट ओपरेटिंग इंकम अप्रोच कोई भी बोल दे आपने फॉर्मूला पूट करके आंसर निकालना है बस थोड़ा ध्यान रखना है नेट ओपरेटिंग इंकम अप्रोच में देखो मैंने यहाँ पर सिंपल लिखा है ये दोनों एकदम इकुल है अब सर कुछ बच्चे बोल रहें सर नेट ओपरेटिंग इंकम का भी या किसी का भी हो सॉलूशन यही आना है इसका आप उसको देख सकते हैं दूसरे तरफ हाँ लीवर्ड और अनलीवर्ड नेट ओपरेटिंग इंकम का होता और इसके साथ साथ कंडिशन ये भी है कि आप का लीवर्ड में इक्विटी नहीं गीवन होता लीवर्ड में इक्विटी नहीं गीवन होता तब लगाएंगे अभी एक दो सवाल और करने दो अपनी तो कन्फ्यूज होते रहोगे और टाइम जाएगा सरिफ अगला कोशन कहता है कि OI Limited being a risk class 10% expected EBIT of 4 lakh its employee debt in the capital structure find इसका employee का debt से capital structure में find value of the firm cost of equity यानि के इफ employee debt extent of 20%, 35% और 50% of total आपका financial required rupees आपको यहाँ पे दे दिया उसने कितने रुपीज की requirement है 20 lakh के तो ऐसे सवाल में आपके तीन सवाल हो गए एक, दो, तीन बूला गया कि यहाँ पे तीन structure होंगे debt के बोलता है employee 8% debt in the capital structure 8% debt का rate है find out the value of firm अगर employee debt extent of 20, 35 और 50 कहता है अगर हम 20% debt रखे तब बताईए, 35 debt रखे तो बताईए और 50% debt रखे तो बताईए, total financial requirement कितने हैं sir 20 lakh रुपे, 20 lakh का 20% क्या होता है तो मैं मानलू के 8% debt, sir 8% debt है, 20 lakh का 20% कितने? 4 lakh, 20 lakh का 35% कितने? 7 lakh, 20 lakh का 50% कितने? 10 lakh, तो पहले यहाँ तक देखे इसका कहने का मतलब यह है, बाकी balance security होगा लेकिन वो market value of equity नहीं होगा, normal equity होगा, बाकी balance हमारा equity होगा, लेकिन normal equity होगा, sir normal equity कितना होगा, यहाँ 16 lakh होगा, यहाँ 13 lakh होगा, यहाँ 10 lakh होगा, यानि 20 lakh रुपे में इस तरीके से लेके चलने वाला है, पहले बताईए, समझ में आयाएगी है, अरे यार, sir, mm approach से practical नहीं आएगा क्या, मैंने सबसे पहले ही बोला हुआ है, इसलिए पूरी classes देखो, आप mm देखेंगे ना इसका, तो मैंने specially बोला हुआ है, कोई आये चाहे ना आये, mm आयेगा, तो मैंने अभी, ऐसा तो नहीं है, mm नहीं करा है, mm करेंगे अभी, अभी हुई है class start, तो देखें, इधर उधर के questions, revision class में हमें क्या करना चाहिए सर, जो चीज कराया जा रहा हो, उसे observe कर लीजिए, आप जो बच्चे, मैंने कहा, जो बच्चे सरिफ पहली बार class देख रहेंगे, उनको इतना benefit नहीं होगा, हाँ, जो बच्चों ने आधा धूरा भी class देखा है, वो पूरा benefit ले पाएंगे, उनका पूरा clear हो जाएगा, जिसने पूरा देखा हुआ है, उनका पक्का ही हो जाएगा, लेकिन जिन बच्चों ने class नहीं देखा, तो वो बस confused रहेंगे, तो इसलिए classes हैं available, फुल लेक्चर आप देख सकते हैं वहाँ पे, सर दोनों case में क्या पूछता है company का, कहता है के find out the value of firm and cost of equity, तो सर सबसे पहले EBIT ले लो, ऐसे question हो में तो, सर EBIT क्या बोलता है, कितने percent है, 4,00,000 का कितने percent, 10% मतलब, तो हर जगा यही रहेगा, EBIT of, नहीं sorry, 4,00,000 ही EBIT है, कहता है के belongs the risk class of 10% and expected EBIT 4,00,000, 4,00,000, 4,00,000 हर जगा है, चलिए सर, minus क्या कर दे, 8 percent है, तो पहले कितना minus होगा, 7 percent है, तो कितना minus होगा, 7,00,000, पे 56,00, और इस पे कितना minus होगा, फटाफट माइनस कर दीजिए इसको तो यह क्या आ जाएगा E तो 368 344 और 320 माइनस टेक्स का रेट दे रखा है क्या क्या सवाल में टेक्स रेट दे रखा है नहीं दे रखा तो अठाईए फिर अगर मैं बोलू EAT तो सर यही आ गया आप सवाल को जादा और डिटेल में ले जाके कन्फ्यूज निकलना बड़ी सिंपल सी बात है कई बार कुछ सवाल ऐसा होता है हमें समझ बे तो आ रहा होता है लेकिन हम एक्जाम टाइम पे उसमें घुसने की कोशिस ना करें नहीं तो आपका बहुत सारा टाइम बर्बाद हो जाता है आपको सिंपल तरीका बताया गया सबसे पहले EBAT लिखें और V निकाले, E निकाले, बस खतम कहाले सर अब मुझे यहां से क्या निकालना है केई निकालना है सर केई कोश्चन मार्क है और क्या निकालना है सर केई के साथ साथ मुझे चाहिए V कोश्चन मार्क है अब सर V की बात करें तो आपको D पता होना चाहिए और E पता होना चाहिए क्या सवाल में D पता है, जी बिल्कुल D पता है, सवाल में D, क्या E पता है, E पता के लिए ये पता है, लेकिन हमें K नहीं पता, तो इससे तो होई नहीं सकता, समझ रहे बात को, एक और तरीका है हमारे पास, जो हमें 10% दे रखा है, आप सवाल में देखेंगे, तो आपको यहाँ पर 10% गीवन है, सर, 10% क्या गीवन है, ये KO गीवन है, 10% जो आपको गीवन है न, ये गीवन है हमें KO, 10% जो है ये है KO, तो सर आपको KO भी दे रखा है मैंने हलाकि नहीं नहीं लिखा यहां लिखे देते हैं KO तो आप मुझे एक बात बताईए V is equal to D plus में E होता है अगर मैं आपको यह दे दूँ और यह दे दूँ तो क्या यह find कर पाओगे अब सर V निकालना important रहे गया V निकालने का formula क्या लिखवाया था देखिए एक तो सर V ऐसे निकाला जा सकता है दूसरा V निकालने का तरीका कहां गया कहां गया कहीं बताई यह रहा है निकाल सकते हैं इस तरीके से हाँ एक यहां लिखा है मैंने मतलब इसी को थोड़ा सा इधर उधर करके formula लेख दिया EBIT upon me क्यों तो सर मैं यहां पे V निकाल दूं हर question में तो V निकालना जाएगा सीधा direct V आ जाएगा क्या EBIT upon me क्यों तो पहले case का निकाल लेते हैं पहले case का निकाल लेते हैं EBIT लेना है तो चार लाक point one दस लाक चार लाक point one point one में 10 लाक कैसे हुआ कि चालिस लाक यह आ जाएगा हमारा सतर लाक और यह आ जाएगा हमारा वन सी याज़़ग ज्यादा नहीं आ गया यह मैंने लिया ही गलत है आप भी कर रहे हो हाँ सर दस परसेंट ही है तो हर जगा तो चार चार लाक ही है तो हर जगा चालिस चालिस लाक सर डी भी पता है हमें हर जगा यहाँ पे चार लाक यहाँ पे सात लाक यहाँ पे दस लाक तो इनका difference यह आ जाएगा कितने जेंगे 30 और यह जाएगा 30 33 और यहां कितना एगा एक एसे बनाओग टी मेंने भाड़ होगा तो यह जोड़ा होगा तो यह जाएगा और यह सदूधार होगा है है market value लेते हैं अब एक तो सवाल में वी निकाल दिया बोलता के निकाल लो तो सर के का formula अब लग जाए क्योंकि हमें पता है के होता है मारा 80 divided by equity सर यह पहले सवाल में कितना है पहले सवाल में यह टी हमारा है 360 divided by equity कितने है हमारे सर equity है 36 बाकी के दो आपके उपर छोड़ूगा मैं सर यह आ गया इंटू में 10 इंटू 10 10.22 परसेंट के यह आ गया 10.22 परसेंट दूसरे का कैसे लोग से निकाल एर फिपॉर डिवाइड बाय ठीट्री लाइग इंटू में 10.22 परसेंट तीसरे का 320 ए डिवाइड वाइड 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 ओंध तीजो कि तीजार 10.66 यह यहां पर आपको कोई अप्रोच नहीं दे रखा बताईए कौन से अप्रोच से था कुछ नहीं पता तो मैंने सीधी सी बात बोला जब को ऐस्ट्राइब का सवाल आएगा ना तो आपका फोकस आपको क्या पता हो ना चीए वी के और के ओ बस अगर आपको यह आता है तो आपको ट्रेडिशनल या नेट इंकम कोई भी अप्रोच वह आता है एम एम को छोड़के एम बिलकुल अलग चलता है एम को हम अलग से अब बच्चे इसमें अप्रोच ढूंड रहे हैं सर यह ना यह अप्रोच है कहां लिखा है इसमें पता नहीं छोड़ो कि क्लियर कि एक और सवाल देखें 8.4 जिसकी मैं बात कर रहा था एक यह थोड़ा सा डिफेरेंट सवाल होगा क्यों डिफेरेंट होगा आप ध्यान दीजिएगा इसमें कहता है नेट इंकम ओपरेटिंग प्रोफिट दो दस और टोटल मार्केट वेल्यू अफ इस बारा परसेंट देप्ट दा इकुटी कैपिटल आपका है रेट अनलीवर्ड फिर्म फिर्म ऑफ सेम रिस्क लास 16 परसेंट फाइंड आउट वेल्यू अफ दो फिर्म लीवर्ड और किसका आट टेक्स रेट कितना है हमारा बूद फिर्म का यह पहले हम बना लेते हैं इसके लिए जो काम करते थे टेबल टाइप का बना लेते हैं ताकि अच्छा हो जाए हमारे लिए यह याद रखिएगा यह सवाल वेरी इंपॉर्टेंट रहता है क्योंकि इसमें कॉंसप्ट है अगर एक्सपेक्टिड कहेंगे न तो एक मेरे को लगता है कि यह सवाल आपके पीपर में पूछा जा सकता है एक्सपेक्टिड कोश्चन से यह हलाकि कुछ भी आ सकता है एक यह और एक यह पहले नहीं कराया था आज हम करा देंगे बड़ा आसान है लेकिन बच्चे इस कितने हों गए दोनों के लिए कहता है यहां पर 12% डेप्ट है सर कहता है दा इकुटी कैपिटल रेट आफ एन अनलीवर्ड फर्म अनलीवर्ड फर्म का जो केई है आफ दा सेम रिस क्लास 16% जो अनलीवर्ड का केई है वो कितने परसेंट है और 12% डेप्ट किसका है कहता है एन टोटल मार्केट वेल्यू इट्स 12% डेप्ट कितने दे रखें तीन लाग तो सर यहां पर दो कमपनी है एक लीवर्ड है एक अनलीवर्ड है तो अगर मैं डेप्ट की बात करूँ तो यहां पे होगा सर है के नहीं, यहाँ पर debt होगा क्या, equity की बात करूँ तो कहाँ होगा equity, यहाँ भी होगा और लेकिन इसका भी equity नहीं पता, इसका भी equity नहीं पता, दोनों का equity पता चल जाए तो हम भी निकाल लेंगे सवाल सिंपल सा है, चल यह सबसे पहले interest minus कर देते हैं, इसे लीवड मान लेते हैं, इसे अनलीवड मान लेते हैं, सबसे पहले interest minus करें तो सर यहाँ पर debt तीन लाग है और तीन लाग पर rate 12% यह नहीं 36,000, यहाँ होगा नहीं, सर क्या आया interest minus करने के बाद, interest minus करने के बाद 210 minus 76,000, 174, और सर इसका क्या रहेगा 210, ठीक है, और मजे की बात देखो, जो के बोल रहा है न यह, यह सिर्फ उसने unleवड फर्म के लिए denote किया है के अगर लीवड फर्म का भी 16 होता तो तो निकाली लेते सर, वो पीछे जैसा question हो जाता है, यह बोलता एक के लिए, सिर्फ लीवड के लिए, यह आ गया ebt, minus क्या कर दें हम tax 30%, सर 30% आ गया, minus करके आ गया, यहाँ पर देखा जाए, दो दस का 30%, minus करके आ गया, 147, यह आ गया e-a-t, सर अगर इसका e-a-t पता है, इसमें depth है ही नहीं, तो इस वाले फर्म में अगर मैं पूछू न, v क्या होगा, इस वाले फर्म में तो v is equal to ke होगा, किसके लिए बात कर रहा हूँ मैं, इसके लिए बात कर रहा हूँ, v is equal to e होगा, sorry, v is equal to, तो यहाँ पे अगर v is equal to e है, तो अगर मैं इस वाले फर्म में जाओं, तो मुझे ke पता है, और मुझे e भी, और हमें e-a-t पता है, तो क्या मैं e की value निकाल सकता हूँ, e की value निकालने का formula क्या होता है, e-a-t divided by ke, e, तो 147 divided by 0.16, तो 0.16, ke-16 था हमारा, तो सर यह आ गया हमारा, 918750, पहले यहाँ तक देख लीजिए आप, 918750, यहाँ तक देखिए, यहाँ तक सवाल समझ में आया है, तो हम आगे बढ़ेंगे, सवाल को समझ ये, अब मैं इसी के जैसा सेम सवाल दिखा हूँ अपको, अभी कर रहा है, यहाँ पे भी एक leaver था, एक unleaver था, comparison भी देख लीजिएगा, लेकिन यहाँ पे केई दोनों का, दे रखा था, सेम है, लेकिन जो अभी हम सवाल कर रहे हैं, डिफरेंस ये है, कि इसका केई तो बताया, और इसका केई नहीं बताया, डिफरेंस समझ रहे हैं, ठीक है, अब सर इसका तो हमने वी निकाल लिया, क्योंकि V इसके अंदर अगर मैं बोलू कि अगर मैं सिंपल सी बात करता हूँ अगर मैं बोलू E तो सर इसका E तो नहीं निकाल पा रहे हैं V सर इसका V तो यही रहेगा क्योंकि मैं एक मिनटे एक मिनटे एक मिनटे आपको मैंने बताया था सर E और D निकाल लीजिए क्या निकल जाएगा दोनों को जोड़ के इसका E तो निकल गया इसका D तो 0 है इसका V निकल गया कितने आगया V That is V अब इसका E नहीं निकाल पाओगे आप अगर इसका E नहीं निकाल पाते तो अजंशन रहता है कि इसका E इसका E माल लो आप पहले चीज समझे और जो D होगा इसका तो इसके अंदर ये वाला formula लगाओगे D के लिए दूसरे वाला special formula जो लिखा है यानि लीवर्ड और अनलीवर्ड का case आगया equity question mark आगया तो क्या लगाओगे ये formula लगाओगे और इस formula के लिए मैंने बताया था आपको D क्या लिखना है D into में T लिखना है D into में तो सर यहाँ पे जो D into में T आएगा तो क्या आएगा सर यहाँ का D कितना है हमारा सर D दे रखा था question में देखे 3 लाग तो 3 लाग into में T कितने percent था point 3 point 3 कितने होते हैं 3 लाग into में point 3 बताईए 90,000 सर इसका V आजाएगा अब सर इसका इससे उपर कोई question बनता ही नहीं है इन तीनों method के अंदर एक सवाल और देख लेंगे अभी फिर देख लेंगे बताईए कोई दिक्कत यानि सर या तो simple होगा जो आप जैसा भी तोड़ मरूर का मैं बड़ी सीधी सी बात बोलना चाहता हूं अगर आप पढ़ गए अरे net income अप्रोच आगया अरे net operating income अप्रोच को छोड़ दीजिए बाकि सब अप्रोच इसको अगर फॉलो करते रहेंगे सवाल नहीं होगा सर आप देखें सर कोई सा अप्रोच है भाई भाण में जाए अप्रोच आपने क्या करना डेटा उठाया क्या पूछाए के पता है यहां स के दे रखार एक जगा नहीं दे रखार वहां पर डेट का निकालने का थोड़ा सा प्रोच चेंज हो जाएगा जो मैंने यहां बता दिया है फिर सदीपक कहा रहा है सदी तो तीन लाक ही होगा न भाया तो फिर यहां पर नहीं होगा देखा जाये तो हम डी को फेक्टरिंग करते हैं क्योंकि हमने यही वाला ई लिया है तो डी को जितना टेक्सिबल के लिए रहेगा सिर्फ वह वाला पार्ट लेंगे हम यहां अभी फिलाल के लिए आप यह देखिए सर क्यों लिया आपने 30% सवाल में दे रखा है 30% टेक्स रेट मैं सभी बच्चों को बोलना चाहूंगा आप पैटर्न को पकड़िए अब बच्चे इसमें उलजे रहेंगे ना सर यह क्यों लिया क्योंकि अभी जो रिवीजन का स्ट्रेटीजी होता है न मेरा कोसिस रहता है कि सवाल को एक घंड देखो यह चप्टर चला था एक हपता एक हपते दुबारा चलाओंगा तो अगला पेपर भी आ जाएगा फिर तो मेरा कंसेप्ट है कि यह पेपर ऐसा सकता है तो ऐसे करना cour और इसा सकता है तो और इसे करना इन तोनों में से कुई टाई पाइगा बात खत्म है कि यह अ कर पहले डैप्ट के साथ टेक्स ही लेते नहीं थे अरे भई पहले डेक्स अब बच्चों को दिखाओ दिखाते हैं सर यहां पे D में कहां गया यही था यहां पे D में टेक्स नहीं लिया क्योंकि के इदे रखा था अगर सिंपल सी बात आप एक चीज़ ध्यान रख लो अगर केई ना दे रखा हो तो D के साथ टेक्स लेना है बात खतम आपको डिटेल में जानना है तो मैं पूरा थियोरी के साथ करा दूँगा एक्जाम के बाद फिर देख लेना आपके कोर सटेंगे नहीं वीडियो रहेगा प्रोग्राम वालों को जब मैं कराऊंगा तो आप देख लेना तब उसमें अभी हमारे पास वह नहीं है कि सवाल से लड़ाई करें सवाल से लड़ाई करने का वक्त गया अब सिर्फ है कि बढ़ना मुस्किल हो जाएगा बड़ी सीडिसी बात है सर एक सवाल देखिए कितना इंट्रस्टिंग सवाल है यह सवाल जब आता है ना पेपर में तो बच्चे बोलते क्या दे दिया यह हमें तो कराई नहीं गया आपके टेनियर में भी मैंने छुड़वा दिया था मतलब कि उस टाइम पर नहीं किया था सर एक्जाम में आया हुआ कोश्चन है कहता है अज्यूम दा नो टेक्स आप्टिमल आपको डबलू ए सी सी यानि पूछा गया सर के ओ बताईए सर के ओ ओवर्वल कॉस्ट ओफ कैपिटल के ओ पता ही क्या होता है के ओ होता है हमारा के प्लस में के डी ओवर्वल कॉस्ट ओफ कैपिटल लेकिन ये भी फैक्टरिंग करके और ये भी फैक्टरिंग करके सर इस सवाल को कैसे करेंगे अगेन कहूंगा इस सवाल का बड़ा सिंपल सा तरीका है कैसे डेटा बनेगा नहीं बनेगा मैं बताता जाओंगा जो बच्चे इस सवाल को नहीं देखेंगे मेरे दो ही एक्सपेक्टेशन है इस चेप्टर में से इस पॉइंट में से एक जो अभी पहले वाला किया है वो highly recommendation है कि सर पेपर में आएगा और एक ही आएगा ये वाला अगर आया ना तो काफी बच्चे छोड़ देंगे एक दो और तीन चलिए हम यहाँ पर ना एक तो निकाल लेते हैं ए और एक निकाल लेते हैं डी ठीक है दो लाइन और खीची लेते हैं कि अ और ये ratio है ज्यान से देखेगा ये ratio है केता डेट अगर हमारा डेट अगर हमारा जिरो परसेंट हो यह कितना होगा क्योंकि परसेंट में चल रहा है तो यह होगा बड़ी सीजी बात है में डेट कितना हो हूँ कि आप एक को मान के चलेंगे ठीक है ना सौ डिवाइडिट वे सौ एक मान लेंगे क्योंकि यहां पर कोई डिजट नहीं है तो अजम्शन है कि एक हमारा है पूरा दूसरे में कहता है डेट 10% हो तो डेट 10% का पहला प्लाइन समझ में आई है पहले में 0% था दूसरे में कितने परसेंट बोल रहा है अगर डेट हो तो यह हो जाएगा सर जीरो पॉइंट और यह हो जाएगा जीरो पहले डेटा बनाई गया हो समझ रहे हो क्योंकि सर एक रुपे हैं आपके पास 10% डेट है तो यह 10% डेट है तो 90% क्या होगा एकविटी हो जाएगा सर बाकी बोलता अगर 20% हुआ तो बड़ी सीधी सी बात है यह हो जाएगा 0.8 और यह हो जाएगा 0.8 अच्छा सर अगर सर 30% हुआ तो बड़ी सीधी सी बात है यह 0.3 चालिस परसेंट हुआ तो यह 0.6 0.4 50% हुआ तो सर 0.0 और 0.0 सर 60% हुआ तो 0.4 0.6 पहले तो यह समझिए कि इतना डेट होगा अगर यह डेट का परपोसनेट हो तो डेट एकुटी इतना इतना रहेगा फिर हम उसके कॉस्ट की बात करेंगे कि इतने इतने रहेंगे फिर कॉस्ट की बात करेंगे पहले डेट इक्विटी आप देख लीजिए सब को समझ में आना चाहिए कैसे निकाला है समझ गए यह पॉइंट सर अब यहाँ पे सवाल में आपको केडी भी दे रखा है यानि बना बना यह लड़ू है यह और केई तो सर यहाँ पे 5% और यह 12% यहाँ पे 5% फिर 12% यहाँ पे 5% और फिर 12.5 यहाँ पे 5.5% और 13.0 यह तेरा 6% और 14% और 6.5% 16% देखें यह क्योंकि रिवीजन है तो एक छोटा सा काफी बच्चे सवाल पूछेंगे तो पूछने से पहले मैं बता दू डबलू ए सी सी पूछा है यानि के ओ पूछा है और नॉर्मल सा के ओ की बताएं तो पहले हम क्या लिखते थे यहाँ पे पंड लिखते थे याद है source of fund फिर amount लिखते थे फिर cost लिखते थे फिर product लिखते थे और source of fund में हमारे पास क्या है सर यहां पे debt भी है और equity भी है पहला सवाल अगर मैं debt की बात करूँ तो debt तो हमारा है 0 equity है 1 रुपिया cost की बात करें तो ये कितना हो जाएगा 0 equity का हो जाएगा 0. 1, 2 अब इसको multiply करते थे तो क्या होगा अगर इससे multiply करोगे तो क्या होगा 0. 1, 2 अब product इसका क्या होगा 0.1, 2 formula क्या था sigma fx का 0.1, 2 divided by इसका total क्या है 1 into में 100 that is कितने percent आ गया याता है समने करा है, नहीं करा आब उसके लिए देखिए shortcut, हमें क्या करना है इसको इससे multiply करना है, that's it और फिर इसको इससे multiply करना है दोनों को जोड देना है, यही तो किया है मैंने, दोनों को multiply करके जोड देना है मैंने बोला, sir sir, जो V होता है ना हमारा, या फिर KO जो होता है ना, वो KE का total plus में KD का total होता है तो यहाँ वाले situation में देखे, 12 into में 12, तो यहाँ पे मैं निकाल रहा हूँ, W, A, C, C कह लो, या KO कह लो, तो यहाँ पे तो debt तो है नहीं, तो पहले इसको इससे multiply किया, तो 12%, पहले answer done, 10 year में है यह सवाल अगला कैसे करेंगे, sir? Sir, पहले इसको इससे multiply करो, केई को केई से, और केडी को और दोनों को जोड़ो यानि क्योंकि कितने सवाल है, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ साथ सवाल को यह method अपलाई करेंगे, तो भीया, एक ही सवाल होगा फिर तो तो हम अगर इसको इससे multiply करें, तो 0.12 0.12 into में 0.9 12 into में 0.9 हाँ, यह इसका total क्या आगया? लेकिन बच्चों को बता भी तो दू, 11.3 कैसे है, नहीं, तो फिर पूछ लेंगे देखिए, हमने equity को लिया, तो सर, equity का आया, 12 into में 0.9, that is 10.8 फिर debenture का लिया, 5 into में 0.1 that is 0.5 इनको जोड़ दिया, तो 13 point 11.13 आ गया समझें? अगला भी यह से निकाल लो गया आप? 11 आ गया अगला, इसके बाद वाला, 7 into में 13, 13 into में 0.7, सर, यह 9.1 आ गया, और 5.5 into में 3, बता दो कितना आ जाएगा? कितना आ रहे हैं, बता दीजिए? 1 point, तो 1.65 इन दोनों का जोड़ कि, इसका debt का, केड़ी का, 1 point, तो सर, 10.75 आएगा, 10.75 आएगा, percent है यह सारा, करते जाएगे, लास्ट वाले का, इसका लास्ट वाले का, कितने? नहीं, 2.8 वाले का नहीं है, जाएगा, Sir, E, लीवर्ड फर्म, डिफरेंट EAT, बोथ डिफरेंट, and we took E, E of लीवर्ड फर्म, will be different, as EAT of both different, अभी देखते हैं, क्या बोल रहे हैं, शाक्षी, अभी देखते हैं, किसका 10.8, अगला, अगला कौन सा, यह बना, 10.8, पता कितने नमर का सवाल आए था, 15 नमर का यह, शिर्फ डेटा, अरेंज गरना था, कितने, अगला, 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 ग्टी अब सिखावाँ, और वो भी, दिक्कत हो जाएगी, सर, मैं बात करूँ, यह दो मैथट खतम, इसके लावा कुछ नहीं है, आप टैनियर का कोई भी सवाल उठा लीजिएगा, हो जाएगा आप से, ठीक है, अगली बात कर लेते हैं, अगला, अगला, यह तो इससे भी आसान है, अगली बात करेंगे, अगली बात करेंगे, बच्चे लास्ट का, 20 कह रहे हैं, यह ना 20 कह रहे हैं, सर आपने, के यी को, इ मान लिया, नई, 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 के यी देखें, दे रखा है, इ मतलब इक्विटी, और डी मतलब डिबेंचर, यह डेप्ट, तो सर, यहाँ पर कोई वेल्यू नहीं है, तो एक रूपिया मान के कर लिया हमने, कोई डाउट है, तो बताईए, 8.4 कौन सा अप्रोच है, NOI अप्रोच था 8.4, मैंने बोला अप्रोच के चक्कर में मत पढ़िये, वो NOI था वैसे, वाच दूबारा बता दो, वाच क्या होता है, बारत मुझे समझ में नहीं है, यह नहीं है, है, बच्चे के रहें कब शुरू हुआ है सुबह सुबह क्लास में आप जो बच्चे जोईन हुए होंगे उनको पता होगा मौर्निंग में मैंने थियोरी के वीडियो ली है और वो अपलोड भी कर दिया है आपके जाके देख सकते हो थियोरी पढ़ना कैसे है ओनर्स वाले बच्चो को दूसरा आज मैं ये खतम करूँगा फिर कॉस्ट ऑफ क्यापिटल लास्ट रिवीजन मैं करभा पाऊँगा आपको कल उसके अलाबाद तो फिर आप अपने मालिक हो के कैसे करना है वो क्यूं नहीं यूज किया सर एनो आई में आपने लीवर्ड फर्म के फॉर्मूले बताये थे दीपक अगेन एक पर आप कॉल कर लीजिए का मैं समझा दूंगा आपको ई कैसे आया सर बच्चों को पूछना है ए कैसे आया यह हमने माना है इस इकल टू लेट ऊन म मने माना है कि ओस सदूर हम का टोटल पैसा एक रुपिया है हमने माना है तो जहां पर डिबेंचर ही नहीं तो फर्म bara पास security कितना होगा एक रुपिया जहां पर 10 परसेंट है तो फर्म के पास नब्य पैसा equity होगा और 10 परसेंट होगा यानि 10 पैसे का यहां पर लेट एक्जंशन लिया है लेट फर्म को पास fund जो है न वो एक रुपिया है तो एक रुपिया को proportionately बाटे तो क्या होगा बड़ी सीधी सी बात है बिल्कुल कल कॉस्ट और क्या पेटर अभी बता देते हैं मैं इनका देख लूँ ना तक है झाल हलां कि इसमें दिक्कत तो होनी नहीं चाहिए एक दो सवाल करेंगा सुझमा जाएगा अच्छा इसके बाद है नहीं चाहिए हैं लिवरेज यह भी लिवरेज यह फिर दुबार है यहां पीवेक पीरेट गहां से एक मिनट गहां सेर्टो्स नयाँ नयाँ सेर्ट इवरेबा繫़न यह भीवेक इवरे टॉड़ेल कर दो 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 कहां चले गया यह रहा कर दो हाँ जी कर दो चलिए अगला आते हैं अगला आते हैं आपके टैनियर का सवाल है देखिए mm का क्या कहना था कि आपके पास दो फ़र्म होते हैं एक लीवर्ड होता है एक अनलीवर्ड होता है आप अगर यहां से बेच के यहां चले गए अपना हिस्सा यहां से बेच के आप उसमें चले गए तो short term में तो आपको दिखेगा वही है लेकिन long term में आपका क्या होगा same value हो जाएगा यहां से बेच के आप यहां अगए तो आपका same value हो जाएगा कई बार हम क्या करते हैं देखो share market के अंदर मान लेते हैं रिलाइंस का share है पच्चिस सो का और रिलाइंस के अगर टक्कर की बात करें तो टाटा का share ले ले लेते हैं एक एक्जामपल ले रहा हूं आज है मान लेते हैं 3000 रुपए का आपके पास एक share है एक ही share है आपके पास और मैं बोल रहा हूं 10 साल बाद दोनों सेम हो जाएगा 10 साल बाद दोनों का price मान लेते हैं के सेम हो जाने वाला है 55,000 तो आज आप चला की दिखाओगे क्या करोगे ये वाला फट से बेच दोगे कितने पैसे आगे जिम में और फटा फट से क्या खरीद लोगे तो आपने कितने कमा लिए 500 रुपे लेकिन future में इसका value क्या हो जाना है 5000 तो mm यही समझाने की कोशिस करता है कि भई अभी आप बेचो खरीदो कोई फरक नहीं पड़ता current level पे आपका क्या हो जाएगा saving हो सकता है लेकिन future में उसका value क्या हो जाएगा saving आपके पास दो option है आप जो यहाँ पैसा बचा रहे हो तो एक काम कर सकते हैं आप पूरे 3000 रुपे यहाँ पे लगा दो पूरे 3000 रुपे यहाँ पे लगा दो कोई फरक नहीं पड़ता है तो mm का कहना था बाकी mm के सवाल हमने जो folder में डाला हुआ है वीडियो के अंदर सही तरीके से बिलकुल है बच्चा इस chapter को देखके कहां turn around हो जाता है कहां से back हो जाता है जो अभी करवाया इसके बाद वाला बहुत आसान है देखिए क्या कहता है सवाल में कुस्चन में कहता है आपका दट्टू कंपनी एक यू कंपनी एक यू कंपनी बिलॉगिंग इकुलेंट क्लास रिस्क का साथ है फर्म आइडेंटिकल इन रिस्पेक्ट अफ यू अनलीवर्ड एल 10% डिव यहां से यहां चाहता है कहता है 10% इन्वेस्टर जो है एल लिमिटेट का शो आर्बिट्रेज प्रोसेस यह बोलता है कि हम आर्बिट्रेज करेंगे तो आर्बिट्रेज का मतलब एक कंपनी से खरीदना एक में बेचना खरीदना बेचना एन अमाउंट और विच कुड रिडियूस दा आउटले थूदा यूज लिवरेज अकॉर्डिंग टू एम एम अप्रोच वट विल बी आर्बिट्रेज प्रोसेस तो यहीं कहना होता है यहां पर आपको पता चल जाएगा अम का नाम जरूर लिया जाएगा और अम का नाम नहीं मिला तो आपको यह वाला वर्ड मिलेगा आर्बिट्रेज तो यह सिर्फ एम नहीं बताया था और किसी का है यह यह आपके पास वैल्यू कितना है यानि लीवर्ड फर्म की अगर वी की बात करें और अनलीवर्ड फर्म तो लीवर्ड फर्म का है बावन लाग अनलीवर्ड का तो हमेज़ा हम यही करते हैं महेंगे को बेच देते और कहां सिफ्ट हो जाते हैं सस्ते में आप यहां से 10% हिस्सा बेचोगे तो 10% क्या बेचोगे सर यह दो चीजों को मिला के बना होगा क्या क्या इक्विटी और क्योंकि यह कौन सा फाम है तो सर एक्विटी कितना होगा इसमें दे रखा है सवाल के अंदर 22 लाग बाकी का डेट कितना है और इसके अंदर क्या होगा कुछ नहीं सिर्फ क्या होगा इसके अंदर पहले तो यह समझे structure को समझे पहले आप structure को समझे पहले आप पहले आपको यह बात समझ में आई कि लीवर्ड फर्म में एक्विटी का भी कोई योगदान होगा और डिबेंचर का भी और जबकि अनलीवर्ड में सिर्फ क्या होगा अब आप महंगी वाली कंपनी कौन सी है बताइए इन दोनों में से लीवर्ड और सवाल में भी यही आप 30,000 रुपए 30,000 या 3,000,000 रुपए मैंने साहिद गलत तो नहीं ले रिया 25 तो सब टोटल कितना निकल जाएगा आपका पांच लाख परसेंट होगा बावन लाख 25,000 रुपए यहां से बेच दिए आपके पॉकेट में कितने पैसे हैं बताइए कितने पैसे होगे आपके जब बेचे तो आप यह में पैसे आये ना पांच पच्छे अब जा रहें दूसरी कंपनी का शेर खरीदने तो जब आप इस कंपनी के जाओगे खरीदने के लिए तो कितना पैसा खर्च करोगे सेम परसंटेज एक्वाइर करने के लिए यहां पर कितने परसंट एक्वाइर कर रखा था आपने आप चाहते हो इस कंपनी का भी मैं कितना परसंट खरीद लूँ कि तो आप बताईे कितने पैसे यहां पर खर्चने पढ़ेंगे अपको 5,06いきます यहां पर खर्चने पढ़ेंगे आपको बड़ी सीधी सी बात है तो अगर यहां पर 5,06 खर्च रहे और आपके जह में कितना था यहां पर आपकी सेविंग हो गई एक ये प्रूव करके दिखाना होता है आप कितने पैसे बचाने में पहला तो ये बताना है तो ये तो आप एजिली बता सकते हो किसी का भी पहले पॉइंट दूसरा आपको प्रूव भी करना होता है कि भाई या दोनों जगह पे इंकम क्या है सेम हैं दोनों जगह पें पहले ये देख लो समझ में आया एक और सवाल पूछलू है सही हलाकि इस में नहीं निकाल के दे रखा गार नहीं निकाल के देता है तो आपको निकाल ले न क्योंकि originated ग्राइश सारा जो ट्रेडिशन वो नेट इंकम अप्रोच या उपरेटिंग अप्रोच में सीखा था चलिए सर देखिए मैं इसको ज़्यादा लंबा नहीं खीचना चाहता इसी को करने का फॉर्मिट क्या था सर इन्वेस्टर ने 10% सिफ्टिंग किया कितने का ये और ये पहले ये दोनों बाते समझ में आई जो कि मैं आपको समझा रहा था यहां पर क्योंकि मैं थोड़ शॉट लेना चाहता हूं और लंबी वीडियो नहीं करना चाहता यह समझ में आया है टोटल पैसा कितना गया पांच-पच्चिस परचेस कितना कर लिए ये सेविंग हो गया सेविंग समझ में आ गया क्या इसमें कोई समस्या है अब हमें प्रूव करना करना है एनियलेषिस एनियलेषिस अम जब पूफ करेंगे हैं तो हम क्या करेंगे एक लिवर्ट फिरम के अंदर होंगे एक लिवर्ट फिरम के अंदर होंगे यह घुली फिरून भी जाएगा एक अजम्चन लेओं तो यानि सर आपके दो फिर्म है एक अनलीवध है और एक लिवड है तो सवाल में क्या कैता है अब मैं यहीं पर कर देता हूं कैता है क्यानि मानलो यानि पहले फिर्म है पहले फिर्म ी यहाद है नहीं आद है दो अनलिवर्ट में कितने लगाए थे और यहां पर आपको डिविडेंट मिलेगा और जी सब्सक्राइब किसके इस आप से मिलता है की कितने पर सेंट है मतलब सर यहां 75 सब्सक्राइ司 को यहां पर यहां पटान बरेंगे को सब यहां मिल यहां पर 15 लोग क्या है ञब कि अब कि मान जो कि आफ ने यहां पर लोन ले लिए 1000 कृषा है था कि मानिवां ने ₹ ऐगी 35 और जब आप थे इस company के अंदर जब आप इस company में थे तो आपके पास कितने का diventi है कूटी था यह आपके पास यह उप्र आप उनिक्यी चाहां तो आप ने क्या करा था सब्सक्राइब के क्या वहांती कि तो दोनों इंकम मैं पूरा सवाल करके भी दिखाऊंगा मैं ये चीज़ आपको एक बार बता दू पर्जेंटेशन आपको ऐसे करना है यहां भी 45 हो गया यहां भी 45 हो गया पहले यहां तक समझ में आगया आपको अब इस सवाल को मैं बहुत सिंपल वे में आपको करके दिख सर इसके अंदर इस सवाल को करने के लिए दो स्टेप होंगे नंबर एक सेविंग निकालोगे नंबर दो अप्रूफ करोगे ठीक है ना पहले हम निकाल लेते हैं सेविंग सेविंग कैसे निकालते हैं हमारे old company में जो हमारे investment है उसको पता करो old company में हमारा equity भी था और old company में debenture भी था old company में equity कितना था सर old company का अगर मैं बात करूँ तो 22,50,000 जिसका हमने कितने percent बेच दिया 10% that is old company का equity आ गया 2,25,000 old company के debenture की भी बात कर लेते हैं 30,00,000 था इसका भी आप 10% हिस्सा बेचोगे that is 3,00,000 रुपए सर कुछ बच्चे ये ना समझे के 10% ये वाला rate है क्या नई सर 10% जो ये कर रहा है उसकी बात कल रही है आप इस बात का ध्यान लग नगा यानि फंड आपके पास आ गया कितना सर फंड आ गया पांच लाग 25,000 आपको इंवेस्ट करना है दूसरी company में सर दूसरी company का value कितना है सर 50,000,000 इंवेस्ट करना कितने % है सेम 10% तो यानि कितना इंवेस्ट कर दोगे सर 5,000,000 तो आपके क्या निकल के आ गई सर सेविंग निकल के आ गई कितनी सेविंग निकल के आ गई 25,000 पहले ये वाले point को आप ok करो फिर में आगे बढ़ू सर ये question important है महा important पहले इस point को ok करिए clear है अब हम दूसरा क्या करेंगा proofing करेंगे proof वाले point पह आ जाते हैं चलिए सर अरे इतना आसान सवाल आता है न ये मैं तो कहता हूँ कि 15 नंबर free के हैं सवाल देखने को इतना बड़ा है answer देखो कितने में खतम हो गया चलिए सर हमारे पास एक होगा रिवर्ड हम किषमें जा रहें पहले वो लेको हम जा रहें Heart only में और एक था लीवर्ड सर अन्लीवर्ड का पहले kayविडेंट का दूनों का वरा सर दूनों का जैपनेंट रएट क्या है हमेशाः ए ड हौता है उन्लीवर्ड केोंO खाई इतना, इस पे कितने % dividend था sr 20% था, तो यानि इसके अंदर अगर unlimited की बात करें, तो 15% है, पहले तो यह determine करो, कौन बच्चा बताएगा इसके उपर 20% और 15% के रिसाफ से unlimited firm में कितना dividend मिलेगा हमारे investment पे, Unleaved firm में कितना dividend मिलेगा Unleaved firm में कितना dividend मिलेगा बता दीजे जल्दी Unleaved firm में यह Unleaved है Unleaved के कितने shares है आपके पास Unleaved के कितने है मैं थोड़ा और detail में ले लू ताकि आपको clarity मिल जाए यहां लिखा मैंने old firm That is levered है और यहां लिखा investment other मैं जिसमें जा रहा हूँ उसको new firm बोल रहा हूँ जिसमें मैं जा रहा हूँ उसको मैं new नाम दे रहा हूँ हलाकि है पुराना किसमें new में और new में जा रहा हूँ That is आपने जितना equity खरीदा है उतना ही dividend मिलेगा तो आप Unleaved में गए या नहीं गए Unleaved में कितना equity खरीदा पांच लाग का और पांच लाग पे कितने परसेंट सा पंदरा तो यहाँ पे आपने dividend कमाया होगा 75,000 और Leaved firm के अंदर आपके पास equity था स्रिफ और स्रिफ ये इस पे कितना कमा रहे होगे आप 20% That is 45,000 रुपे पहले ये बात ओके करिए फिर में आगे चलो ये पॉइंट ओके है तो आगे चले अब हमें Unleaved firm में अजंशन लेना है कि भाईया सब equity नहीं है हम मान के चलेंगे जितना डिवेंचर पहले था उतना अब भी होगा ये MM का अजंशन था ऐसा मानो कि ये ऐसा जो है कहीं आप loan लेके आओगे तब आपका ये proofing होगा तो मान लो कि इसके अंदर आपको equity है इसमें मानना पड़ेगा कि सर अगर मैं इसमें होता interest और मैं 3 लाक रुपे पे अगर मैं 10% का ब्याज दे रहा होता तो यहां मेरे 30,000 ब्याज में जाते तो net हमारे जेब में आता है यहां पे 45,000 और पहले भी dividend के form में मेरे जेब में कितने आ रहे थे पहले आपको 45 ही मिल रहा था यह हो गई आपके proofing एक और सवाल देखें चलिए यही कर लेते हैं आज का लास्ट सवाल और सर यह सवाल खत्म का है solution पर क्यों आ गए हम question सबसे पहले तो आपको data बनाना पड़ेगा यानि सर आपको चाहिए equity भी चाहिए और आपको चाहिए debenture भी यानि वी दोनों का चाहिए बिना वी के तो आप आगे बढ़ी नहीं सकते है ना क्योंकि वी के बाद ही decide करोगे किसमें जाना है कितना सस्ता कितना महंगा there are two company L and U both company are identical or respect expect the company L limited debt L के अंदर सर debt है कितना debt है L limited में 30,00,00, sir rate क्या रहेगा उसका और सेम कहता है बोथ company earning 750 आगे कहता है further L having the equity capitalization rate यानि further L, L के पास कितना है and U have 15% illustrate using MM approach how the investor 10% share L limited better by switching over U limited यानि L से बेचके कहां जाएगा तो sir L से बेचेगा पहले L का V तो निकाल लो U का भी V निकाल लो tax rate दे रखा है सवाल में tax rate दे रखा है कहां दे रखा है MM का यही मानना था भीया tax rate है नहीं दुनिया में एक यह भी अजम्शन था MM का कोई tax rate होता ही नहीं है जो कि बाद में इसको rectify किया गया बोला भीया ऐसा तो तुम गलत दे रहे हो सब चीजे यानि गलत सलत नहीं पढ़ा सकते चलिए sir tax होगा नहीं मुझे पता है लेकिन interest होगा sir interest कितना होगा 10% यानि 3,000,000 sir कितने बचे 4,500,000 और 7,500,000 ये क्या गया e80 मान लो इसे क्योंकि tax होता नहीं है अब आप e निकाल लो v निकाल लो sorry e निकाल लो और क्या निकाल लो d निकाल लो और v निकाल लो sir इसका d तो निकला निकलाया है sir e इसका निकाल सकते है e कैसे निकलेगा sir e होता है हमारा e80 divided by कि 80 कितना है 4.50 कि कितना है 0.20 तो कितने हो जाएंगे 9 लाक और यह 12 लाक देखें मैंने निकाल तो दिया अब बताइए सही निकाला गलत निकाला नहीं अरे मैंने गलत निकाला भाई 22 लाक पचास जार 22 लाक और 30 यह तो सेम कोशन बन रहा है है ना यहां पर कितना है साड़े साथ लाक यहां पर केई क्या है इसका ई निकालेंगे तो सर ईएटी साथ पचास केई यहां पर 0.15 अरे पचास तो भी कितना होगा अब यह डेटा आपको क्या करना पड़ा यहां पर बनाना पड़ा पिछले वाले सवाल में यह डेटा बना हुआ दिया था अब हमारा काम स्टार्ट होगा पहले निकालो आप सेविंग फिर निकालो different तो सर सेमी सवाल है ये आप देखोगे तो पहले मैं सेविंग निकाल लो सेविंग कितना होगा तो सबसे पहले जो पुरानी कंपणी में आप क्या क्या लेके hold कर रहे थे ये देख लो पहले old company में तो old company हमारे क्या था लीवर्ड था तो sir इसमें equity भी था हमारे पास और debenture भी था सर equity का भी 10% था और debenture का भी 10% था तो sir equity का मेरे पास था कितने दो लाग 25,000 और debenture का था हमारे पास 3 लाग तो sir पुरानी company में हमारे पास था 5 लाग 25,000 अब नई company में जा रहे हो आप new company का कितने percent हिस्सेदारी खरीद लोगे 10% और नई company में 10% क्या खरीद होगे equity का तो that is क कितना खरीद लोगे आप पांच लाग और आपकी saving कितनी हो गई 25,000 वही है मैं सवाल को दो बार कर नहूंग ताकि आपको पता चल जाए कि process क्या रहेगा बिल्कुल तो mm वाला तो आप जैसे आप अभी जैसे मैंने समझाया अगर आपको समझ में आ गया है तो फटा फटा से जाके 10 year के सारे question कर लोगे खतम ही हो जाएगा और आदे घंटे सूपर नहीं लगना इसके बाद क्या करेंगे sir इसके बाद हम करेंगे dividend की बात sir dividend कितना होता आप कि यू में ले लेना एल में ले लेना यू में dividend कितना आ रहा है 75,000 और एल में कितना आ रहा है माइनस इंटरस्ट वही कहानी है तीस और तीस और यह प्रूफ हो गया ठीक है यानि यह पूरा question कितने नमबर का एगा sir पंदरा नमबर का एक और सवाल देखे लास्ट था देखे अभी एक और देख लेते हैं यहीं पर लेते हैं ठीक है आगे नहीं जा रहे हैं यहीं पर लेते हैं चलिए कहता है क्या कहता है sir there are two firm A और B यहां पर A और B firm है sir their capital structure observe करता है और दे रखा है आपका A limited और B limited दोनों की बाते हैं EBIT दे रखा है दोनों का same और एक में debenture एक में नहीं तो sir मैं अगर बात करूं तो यह वाला जो है न B वाला वो है unlevered और A वाला क्या है देखके पता चल रहा है debenture और interest से ठीक है calculate the value of two firm and 10% आप shifting कर दोगे दूसरे firm के अंदर बड़ी सीधी से बात है तो sir हमने सबसे पहले यह solution किया इस solution में पहले EBIT रखा माइनस कर दिया इसके उपर निकाल के interest समझ रहे हो फिर PAT आ गया अब यहाँ पर के B रख दिया हमने के रखने के बाद equity की value आ गई दोनों की और उसके बाद यहाँ debenture पहले से पता था यहाँ पर B निकाल लिया और यहाँ कियो निकालने के no need to find कियो अगर question में बोला हुआ है कि निकालो देन निकालो अदरवाइस मच निकालो इसकी कोई जुरत ने यह मैंने एक्स्ट्रा निकाल के दिखा रखता है यहां तक समझ में वही प्रोसेजर है पहले वाला अब निकाल लेंगे क्या हमें कहां से कहां जाना है सर एसे जाना है किसमें B में तो यहां से बेच के यहां जाएंगे तो सिंपल सी बात है यहां पर आप बेचेंगे कितना 81,000 अगर 8,12,500 तो इसका 10% आप बेचेंगे 81,250 बेच दोगे पैसे आगे pocket में और सामने आली company की कितनी value है अब यहां खरीद लो 10% तो कितना खरीद होगे तो आपके को समझने का बस नजरिया है यह क्या हो गया है 1250 की सेवी यहां पर बस equity अलग कर देना लोन पर अलग दिखा देना इसके बाद प्रूब करना है सर अब इसके अंदर आपका क्या था 5000 का dividend आएगा और इसमें 10,000 का dividend आएगा क्योंकि यहां 20% था जब 10,000 का dividend आएगा मान लो इसके उतना ब्याज होता तो पांसचर का ब्याज दोनों को आपने प्रूब कर दिया ठेड़ सारे सवाल है यह तो आज यह पूरा चप्टर खतम हो गया है एमेम अप्रोच का कि टेस्ट कब लोगे इसका डिफरेंट है आप मुझे वाट्सप करिए वाट्सप पे मैं रिप्लाइ कर दूंगा और 28 तारिक को मैंने बोला हुआ है जितने बच्चे सुभह नहीं थे अठाइस यानि कल ही है कल एक मैं कॉस्ट आफ क्यापिटल को जो कन्फिजन है ने बच्चे को के सब डबलु ए सीसी में सिर्फ डबलु ए सीसी पर जंप करूँगा मैं उसमें जल्दी जल्दी उसमें कन्फिजन है के एक डी के लिए तो यह मैं बता दूंगा दूसरा 29 तारिक को आपका स्रिफ डाउट सेशन होगा क्लास कुछ भी नहीं रहेगा डाउट सेशन कैसे लेना है वो इससमेंस डाल दूंगा कल की टाइमिंग कर दे है म्वफ है ना कल है MWF MWF में सुबह साथ बजे रखा इंकम टेक्स में अठीकर जाएं कर दूंगा利 को इस बेखा है कर दो जाएं कर दो कल की टाइमिंग रहेगी आपकी सुभे दस बजे कल की टाइमिंग सुभे दस बजे कुश्चन पच्चेस सताइस एनो आई इसका अलग आ रहा है कि देपक अभी मैं दस बजे लूँँगा डाउट सेशन कल मैं कॉल उठानी पाया था आज मैं ले लूँँगा अपका कि टैनियर होगा उस टाइम पर मैं लैपको पर बैठके ले लूँगा अभी तो टैनियर नहीं है सब्सक्राइब करें तो टैनियर के पहले करा है मैंने सूचा आज आर्पी रस्त होगी इसमें क्या डाउट है इसमें क्या डाउट है कल इवनिंग में नहीं है सिर्फ मौर्निंग में एक क्लास रहेगी माइक अन कर दो माइक तो नहीं कर रखाते हैं माइक तो नहीं है देख लेते हैं माइक अन है सर है माइक अन है